हेलो फ्रेंट आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ आप लोग अपनी ब्लोगर वेबसाइट का कैसे फास्ट कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीका अगर आपकी वेबसाइट के बहुत ही आसान है आप लोगों को पहले तो अपनी वेबसाइट की स्पीड को चेक करना होगा पेज़िश्पीड इंसाइट चेकर पर तो यहाँ बार मैं सर्च कर लेता हूँ पेज़िश्पीड इंसाइट मैंने सर्च कर लिया इसके बाद आप लोग को यहाँ पार फस्ट नवर पर मिल जागा तो देखें यहाँ पर यह वैटल भी फेल्ड है तो यह पर नीचे आने बेसिकली यह फेल हो जाता है तो आपकी वेबसाइट की पॉस्ट ज़्या रंक नहीं करती है आपके ओमें देख लिए जिए पास्ट है या फेल ये वेबसाइट की स्पीड पर मैटर करता है पास होगा या फेल तो नीचे हम आके देख लिए देखे 63 वेबसाइट की स्पीड शो कर रहा है 63 एवरेज होती है अच्छी स्पीड होती है 92 100 और लो होती है 0 240 आपके जितनी भी है comment box में जरूर बताएगा और यहां पर आप लोग कैसे fix कर सकते हैं से इसे fast करना है तो यह तरीका में आखो बताता हूं नीचे आना है आप लोग को नीचे आने का देखिए यहां पर कितने सारी opportunities पर लिखा होगा यहां पर issues यह सारी issues है तो बारी वाई से मैं सबको fix करने वाल हूं आपके जो extra आ रहा हूं आप लोग को जरूर मुझे comment box में बता दीजेगा मैं उस पर वीडियो बना दूंगा अभी हम लोग यहां पर reduce unused java script यह लखा हुआ है इसे सबसे पहले हम लोग रिमूव करेंगे तो आप लोग को आ जाना अपने blogger के dashboard प पर यहां पर आप लोगों को क्लिक कर देना है बैक अप पर बैक अप आप लोग को यहां पर इस एरो पर क्लिक करना है और add it html पर आ जाना है अगर आप लोग को थोड़ा बहुत कोड़ी की knowledge है तो आप काफी आसानी से यह कर ले के नहीं तो मैं आपको बता रहा हूँ आप यह से ही follow कर ली जिए काफी आसान हो जाएगा आपके लिए यह करने के लिए तो यहां पर आप लोग को आजाने पेजी स्पीड इंसाइट पर यहां पर reduce unused javascript लिखा हुआ है आपके में भी लिखा हुआ आपको इस पर click करना है एड्स वाइ Google लिखा हुआ है बीच में तो आप लोगो इसे भी remove नहीं करना है अगर आपको approval होगा तो आपके जरूर यह शो कर रहा होगा तो आप लोग इने remove मत कीजिए जैसे में आप लोगो यह वाली को remove करके देखाता हूँ यह लिखा हुआ है इसे में remove आपको करके मैं लिख देख स्लेश जी टैग बस इतना ही लिखे हम एंटर कर देते हैं तो देखे आप लोगो यहाँ पर यह देख रहा है लिखा हुआ है स्लेश जी टैग स्लेश जेएस जैसा यहाँ पर लिखा हुआ है तो आप लोग यहाँ पर बढ़ सकते हैं यह बिलको वही है तो तो आप लोगों simply इसे यहां से hold करें, cut कर देना है, मैंने cut कर देना है, एक line को ही remove कीजिएगा, जादा मत कीजिएगा ने, तो आपके में बहुत जादा problem हो सकती है, अब देखे, आप लोगो simply save पर click करना है, save होने के बाद आप लोगो एक बाद इसे कर लेना है, तो मैं preview आपको दिखा देता हूँ नहीं तो डायट आप बैक आजाई है फिर उसकाद यहां से व्यू कर लेते हैं यह आ गया मैं website पर तो आपको दिख लेना कोई issue तो नहीं आ रहा है ऐसा तो नहीं है कोई इर्रिस्पॉंसिफ हो गई आपकी थी या कोई भी problem हो गई हो अगर हो गई हो तो आप लोग उससे remove करके backup फिर से restore कर सकते हैं यहां पर मैं आपको बता देता हूँ backup कैसे restore करते हैं simply आप लोग को यहां बाद three lens पर क्लिक करना है और restore के button पर क्लिक करके upload पर क्लिक करना अपने PC से जो backup आपने डाउनलोड किया हुआ है उसे आप install कर लीजे दोबारा से मैं नहीं कर रहा हूँ मेरे में कोई भी issue नहीं आया और यह problem भी fix हो गया है देखे यहां पर आप मैं आपको दिखा सकता वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जागा अब second number पर बात करते हैं reduce initial server response time आपके में यह भी जरूर आ रहा हो यह server response time basically hosting पर depend करता है आप blogger पर हैं तो यहां पर यह hosting का server response time ज़्यादा अच्छा नहीं होता है मैं आपको recommend करूंग अगर आप blogging में serious है आप running करना चाहते हैं तो आप लोगो wordpress पे shift होना होगा web hosting लेनी होगी थोड़ा बहुत investment आपको करना होगा अभी 50% से ज्यादा का discount मिल रहा है तो आप लोगो link description box में मिल जागा उस वीडियो का जाईए और उस वीडियो को देखकर web hosting purchase कर लीजा आप लोगो 50% से ज्यादा आप इतने issues को fix कर लीजेगा आप की स्पीड काफी फास्ट हो जाएगा अगर यह सब प्रॉब्लम सम लोग सौल कर देते हैं तो आप लोगो basically कुछ तरह से अपने page की स्पीड को फास्ट कर लेना है इन tips को follow करना है और अगर कोई वीडियो अच्छ लगा तो वीडियो को ल वाले बेल आइकन को टान उनका नम मत भूलेगा